हेलो दोस्तों, कुछ कमेंट्स ऐसे आए हैं जिस वजह से जो है मुझे रिप्लाई देने के लिए वीडियो बनाना पड़ा और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि आपको ये सब चीज़ें कैसे पता है। हालांकि ये सब चीज़ें क्लियर क्लियर हो चुका है, क्लियर हो चुकी हैं। मैंने कल जो है स्क्रीनशॉट भी लगाए थे प्रूफ के साथ में, तो ये न्यूज़ में भी आ चुका है। तो आप लोगों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि कोई भी किसी को गलत सलत ना बोले, है ना। तो आज की तारीख में कहते हैं ना, भगवान पता नहीं कब सरस्वती माँ किसकी ज़ुबान पर बैठी होती हैं। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहती हूँ कि सूरज जी के जाने के बाद Rajveer ने जैसा इतना प्यार से संभाल लिया था sapna को, लेकिन वो जो पहला प्यार होता है, वो दर्द जो था वो नहीं भूल पाई है वो, ठीक है। लेकिन भगवान ने उसी को अब एक और ऐसा गहरा जख्म उसको मिला है, तो उसमें भगवान की मर्ज़ी के आगे तो किसी की नहीं चलती। लेकिन उस माँ से पूछिए जिसके दो लाल जो हैं वो चले गए, उनकी कोई बेटी नहीं है, है ना, आपको सबको पता है कि। लेकिन लोग कह रहे हैं कि Susral वाले जो हैं वो sapna के साथ गलत कर रहे हैं ऐसे। अरे वो कैसे गलत कर सकते हैं जब उन्होंने अपने बड़े बेटे के जाने के बाद अपने छोटे बेटे के साथ शादी करवा दी, लोगों के कितना कुछ कहने के बाद भी उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया था, तो वो कैसे उस बच्ची के साथ ऐसे कुछ भी गलत कर सकते हैं। उन्होंने कुछ भी कहीं गलत नहीं किया। लेकिन वही बात है ना कि लोगों के तो मुंह नहीं पकड़े, वो तो बहुत कुछ कहेंगे। आज की तारीख में उसके परिवार को संभलने में अभी बहुत वक्त लगेगा। भगवान से यही कहते हैं कि परमात्मा उनको शक्ति दे। बहुत ही समझदार हैं sapna के Susral वाले, लेकिन एक माँ जिसके दोनों लाल चले गए, वो अपने उस दोनों लाल की जो उनके बेटों की निशानियाँ हैं, वो अपने उन बच्चों की निशानियों को देखकर अपने आगे की ज़िंदगी की गुजर बसर जो है वो करेंगी। तो आप sapna के दिल से पूछिए कि उसके दिल की क्या हालात है। इतनी पच्चीस छब्बीस साल की, सताईस साल की उम्र में उसने दो दो बार दो साल में ही इतना कुछ उसके साथ हो गया, है ना। तो लोग जो हैं वो भ्रम जाल फैला रहे हैं, बहुत कुछ ऐसा बोल रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये सब भगवान के हाथ में है, किसी का जीवन देना, किसी का जीवन लेना। तो यहाँ पर जो है उनका जैरी यानी कि डॉग Therott वालों का, तो मैं कहना चाहती हूँ कि वो भी कितना मिस कर रहा है अपने दोनों मालिकों को। तो यहाँ पर परिवार की ऐसी स्थिति नहीं है कि वो सबके सामने आकर अपनी स्थिति को जो जो भी बात है उसको क्लियर करें। कमेंट सेक्शन में आप लोग Rajveer की आत्मा की शांति के लिए, सूरज की आत्मा की शांति के लिए ज़रूर से भगवान से प्रेयर करें।